पाली रिसर्च इंस्टिटूट मुंबाई के अध्यक्ष अर्विंद अविनाश भंडारे एवं शांताराम इंगले द्वारा शारू मारू गुफा का बारीकी से निरक्षन किया गया सिहोर जिला, सलकनपूर, मार्ग पर, पान गुराडिया, नक्टी तलाई के पास पहाड़ी पर सारू मारू गुफा इस्तित है यहाँ पर इन गुफाओं में समराट अशोक के समय के बोध इस्टूप एवं गुफाओं के पत्थरों पर अंकुरित पाली भाषा में चिनहित लेक लिखे हुए दिखाई देते हैं, जिनको देखने के लिए पाली रिसर्च इंस्टूट मुंबाई के अध्यक्ष अरविंद अविनाज भंडारे, शांताराम इंगले दुआरा यहाँ पहुच कर शीला लेक बोध इस्तूप शेल चित्र गुफाओं पर लिखी गई प इसर्ट, हिस्ट्री के द्वारा हम लोगों के सामने लाने का प्रयास करते हैं, उसी का एक प्रयास है जो हम लोग शारु मारुग गुफा का विजिट करने आये हैं, हमने यहाँ देखा है कि यहाँ पर बोध प्राचिन इस्तूप हैं, उससे पूर्व के शेल चित्र हैं, कई जगह से सेकड़ परियेटक द्वारा मेले में सम्मिलित होने आते हैं। परियेटकों के लिए एतिहासिक प्राकृतिक रूप से खुबसूरत इस्थान हैं। वर्दमान में 12 इस्थूपों को पुरातात्वित विभाग द्वारा मोल रूप दिये जाने के प्रियास किये गए हैं। प्रवेश द्वार के पास इस्तित लगभग 30 फीट गोलाई का बना इस्थूप दिखाई देता है। केवल राम, सोनिया, धर्म, सीम, मेहरा, शुभम, पेठारी, राम भरो से मेहरा ने बताया कि यहां पर परियेटों को के लिए सडक इवं पानी लाइट की सुविधा नहीं होने के कारण उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके रिचर्ट जो किया जारा आपके दारा इस सासन से मानता प्रत है सैंक हम लोग पाली इसरज被 मूंबाइ बहरत में पाली भाषा प्रचार का काम करती है। वैसे ही ancient script जो है उसको पढ़ाने का अगाम करती है और ancient जो अपना history है उसको लोगों के सामने लाने का हम लोग प्रयास करते हैं उसको प्रकाश में लाने का हम लोग प्रयास करते हैं उसी का एक प्रयास का भाग है और इसी प्रयास के भाग के हेतू हम लोग सारू मारू आज टोइन के लिए आज हमें और ब्हुत बहुत चितटर कशा गौन성 करेंगे अच्छाव में लिए करेंगे इस कारिये के लिए आज हमें शिवम पेडारी साब जगदिश पेडारी साब रामनन्द जादव ने और उनके सहकारी जो है यहां से उन सब लोगों अब लोगों को भूत सहय किया है यहां तक पहुंचने के लिए तो हम पाली रिसर्च इंस्ट्टीट के और से उन सब के हम अभाई हैं और यहां अभी हम लोग हैं प्रसो और कल हम लोग बुद्नी जाने वाले हैं भुद्नी में भी है और हम पर सोगी हम पर्सो ऐसे मध्य प्रदेश में जितने भी बनलब अभी तक प्रकाश में नहीं है लोगों उसके बुक्नी नहीं हें लोग इसे उसंद्स को कह dys Boh 10 लेकिन लोग उस पकरन उस जगो पे कम विज़िट करते हैं तो ऐसी जगों में हम लोग जाकर उसको हम लोग प्रजाष मेला लाने प्रयाशक में लासको आखे तो जहा-जहां हमने किया में और इस जो इस कारिया में लगे हुआ है, वो भी काम करते हैं, और जैसे इस कारिया को हम लोग YouTube पर या social medias पर हम लोग डाल देते हैं तो बहुत सरे लोग उसको देख के, उसको पढ़ के, जो हम लोगों को Follow कर रहे हैं, ओ लोग भी यहाँ पर आते हैं, फिर बाद में और पाली रिसर्ज इंस्टिट मुंबई की एक धम्मा जयनचारी का भी चलती है उसका मतलब हम लोग धम्मा टूर और उस धम्मा टूर में हम ऐसे ही जगाओ पे लोगों को लेके जाते हैं जो जगा ज़्यादा कर लोगों को मालूम नहीं होती है बहुत गया सारनात, खुशी नारा, लुम्मीनी यह जगाओ तो हम लोग करते हैं हर साल लेकिन ऐसी जगाओ पे भी हम लोग एक टूर और और उसको धम्मा जयनचारी का हम लोग कहते हैं क्यानन नियोस के लिए सिहोर से विजय कलमोर की रिपोर्ट